सुरी उपासना से जुड़ा प्राचीन परंपरा छट महापर्व आज पूरे देश में हर सो लास के साथ मनाय जा रहा है बिहार हो राज़ानी दिल्ली हो या फिर सांस्कृतिक राज़ानी बनारस हो हर सो लास के साथ जो शद्धालू है वो घाटों पर पहुच चुके हैं मन में यही उत्सा है मन में यही उमंग है कि हमारी सभी मनोकामनाओं को छटी मया पूर करें हम आपको बनारस के घाटों की तस्वीर दिखाएंगे यह देखिए यह मान घाट की तस्वीर है और आप दूर तक नजर देख पा रहे होंगे कि जो घाट है वो पूरी तरह से भरे हुए हैं चार दिवस्य अपर्व होता है नहाई खाल से सुरू होता है इसमें अनेक परंपराय होती हैं और माताएं बहने उसे पूरी विधी विधान से उसका निर्वहन करती हैं और जब बात हो काशी की तो यहां के लिए कहा ही जाता है कि सात वार नो त्योहार चलिए जो माताएं हैं उनसे बात करने का भी प्रयास करेंगा और देखिए छटी मया को चड़ाए जाने वाला जो पूजन सामागरी है इसके अलावा भोग है वो यहां पर चड़ाए गया और आज का जो दिन है सुर्यास्त होते जल देने का महात्म है इसके बाद कल कर रही है क्यों है क्या कुछ मानेता है कई वर्सों से हो चिए 25 साल क्रीम हो रहा है और पूत्र उद्पति के लिए किया जाता ऎं करते हैं उनको स्मय मनुक्यमनाय पूरि और सब ठीक होता है यानि कि संतान प्राप्ति के साथ साथ हमारे जो और कष्ट है उसको दूर करने के लिए भी लोग करते हैं सारी मनोकामनाएं पूरे होती है हर कष्ट महाभारत में भी इसका उलेक किया गया है पुंति ने इसको किया था और जो है कि उनके असिरवास उन्हों कर्ण की प्राप्ति होई थी और इसमें विशेश जो है कि शुद्धता पवित्रता का विशेश ध्यान दिया जाता है एक और बात कि चार दिवस्ती ये पर्व होता है नहाय खाय से सुरू होता है और कल का पोखर वाँ पोखरा जल से भारी पोखरा दुघ से भारी गोरा भायल बीनू सहारा भाईला यारगा की बेर भाईला ब्यार गिया की बेर पाहिन जो है आपको परमपराओं से जोड़े रखता है दिदी एक बात बताइए लंबे समय से आप पर रखती हैं कुछ ऐसी मनोकामना है जो आपकी पूर हुई हो छटी मया ने पूर किया हो कुछ यादे ऐसी जो बताइए जरा कि आपने व्रत रखा और पूरा हो गया हमारे छोटा वाला लड़का चटी मया के मननत से है हमने अचानक मनत माना क हमको थाटी मया पूत्र दे ले ठीक साल बर बादी हमको छोटा लड़का हुगा पूत्र हुए प्राप्ति आप कब से इस परंपरा का निर्भान कर रहे हैं तकरीवन कितने वार्चों से इस समय में 27 साल से मेरा छोटा लड़का 27 साल का हो गया है जब तैयारी सुरू होती है प्रथम दिन नहाय खाय से बड़े पवित्रा तकता का ध्यान दिया जाता है क्या तैयारी करती है उस दिन हम लोग सुबह उठका नहां दोकर कद्दू का बनता है सब डाल और चावल दिन बर उसी को खाय कर रहा जाता है दूसरे दिन वकीर करते हैं जो साम को अरक देते हैं शुबह उसका अरक देकर चौते दिन उसके बाद पुजा करते हैं आप देख पा रहे होंगे कि बनारस इस समय छट महापर्व के उल्लास में डूबा हुआ है और मनुकामना अनेक हैं किसी की मनुकामना किसी की प्रातना है कि संतान अनेक हैं गड़ कि ड्राव कर देता हैं जुदी